सब्सक्राइब करें हमारा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल और बेल आइकन दबाकर पाएं सभी नोटिफिकेशन।
नमस्कार, दंगल 2019 के साथ मैं हूं पूजा। बता दें आपको कि हरियाणा की अगर बात करते हैं, हरियाणा की 10 लोकसभा सीटों पर चुनाव होने जा रहे हैं लोकसभा के, जिनको लेकर तमाम पार्टियां अपनी कमर कस चुकी हैं और फूक फूक कर एक एक कदम रख रही हैं। बीजेपी ने कुछ सीट्स पर अपने कैंडिडेट घोषित किए, उसके बाद कांग्रेस ने अपने कुछ कैंडिडेट्स उतारे हैं, लेकिन अभी भी जो है कुछ सीटों पर पेच फंसा हुआ है। और इस पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ तमाम मेहमान मौजूद हैं। इस वक्त हमारे साथ हैं जवाहर यादव है बीजेपी से, हरीश चोपड़ा जी वरिष्ठ पत्रकार हैं, प्रवीण अत्रे जी इनेलो से हमारे साथ है, प्रदीप देशवाल जेजेपी से हैं, राजेश यादव कांग्रेस से हमारे साथ है। तो यहाँ पर हमारे साथ तमाम मेहमान हैं, आपका सभी का बहुत बहुत स्वागत है। जवाहर जी, सबसे पहले आपके पास आना चाहूंगी। अगर हम यहाँ पर बात करते हैं कुछ सीटों की, तो कुछ सीटों पर पेच फंसता हुआ नजर आ रहा है। हिसार की बात करते हैं और रोहतक की बात करते हैं, जहां पर बीजेपी ने अब तक अपने कैंडिडेट घोषित नहीं किए हैं। रीजन जानना चाहूंगी आपसे।
देखिए, कैंडिडेट भारतीय जनता पार्टी ने हरियाणा में 10 लोकसभा सीटें, जिसमें से 8 की वो अनाउंसमेंट कर चुके और बाकी जो 2 सीटें शेष है उनका भी 1-2 दिन में हम कर देंगे।
जी।
इसलिए यहाँ कोई पेच फंसा है ऐसी बात नहीं है। मुझे तो ताज्जुब होता है, अभी 2 दिन पहले कांग्रेस के 2 अलग अलग प्रवक्ता मेरे साथ अलग अलग चैनलों पर बैठे, वो ये कहते थे देखिए जी बीजेपी अपने कैंडिडेट अनाउंस नहीं कर पा रही और हम जब भी आएंगे एक साथ में 10 की 10 करेंगे, और देखना इतनी जोर जोर से वो चिल्लाकर कहते थे कि 10 की 10 करेंगे।
जी।
उसमें मेरे उस डिबेट में मेरे मित्र प्रवीण अत्रे भी उस डिबेट में रहे हैं। तो मैंने उनको कहा था आप पंजाब में आधी सीटें कर पाए हो, बाकी आपकी करनी शेष है, उसी रूप में हमने हरियाणा में किया है। तो ये कोई विशेष बात नहीं है कि 2 हमने क्यों छोड़ दी और आप 10 की 10 कर देंगे। तो मुझे लगता है कि कंफ्यूजन तो वहां है, क्योंकि उनका दावा ये था कि हम 10 की 10 करेंगे, एक बार में करेंगे और सीधा सीधा करेंगे। तो आज उन्होंने पूरी सीटें अनाउंस नहीं की है। जहां तक भारतीय जनता पार्टी का सवाल है, 3 सीटें ऐसी थी जहां हमारे पास नहीं थी, जो अन्य विपक्षी मित्रों के पार्टी के पास थी। उसमें से एक कांग्रेस के पास थी, 2 INLD के पास थी।
जी।
INLD की एक सीट हुई जिस पर हम पहले अनाउंस कर चुके थे, जहां हमारी प्रत्याशी सुनीता दुग्गल लड़ रही है। एक INLD से बाहर हुए सांसद है दुष्यंत चौटाला और एक पर दीपेंद्र हुड्डा है। उन 2 सीटों पर हमने जल्दी निर्णय ले लेंगे, हमारी तैयारी पूरी है, हमने काम करना शुरू कर दिया। बगैर प्रत्याशी के भी दोनों लोकसभा में जो हमारी पन्ना प्रमुख यानी कि जो एक वोटर लिस्ट का पेज का इंचार्ज होता है, उसकी मीटिंगें भी हमारी शुरू कर दी। हमारे लिए क्योंकि हमारा संगठन चुनाव लड़ता है, केवल प्रत्याशी नहीं लड़ता, उसके साथ बाकी चीजें लगती है, तो हमें प्रत्याशी कभी भी अनाउंस हो जाएगा, बाकी तैयारी हमारी 10 की 10 लोकसभा सीटों पर चल रही है।
जी जी राजेश जी, आप कुछ कहना चाह रहे हैं?
देखिए पूजा जी, जो भाजपा के सम्मानित प्रवक्ता है, इनके ऊपर एक कहावत लागू होती है, खुद मियाँ फजीहत और दूसरों को नसीहत। ये अपना तो देखते नहीं है कि इनकी प्राइवेट लिमिटेड कंपनी क्या करती है। जब इनसे इनके बारे में सवाल पूछा जाए तो दूसरों के बारे में। इनकी जानकारी के लिए बता दूं भाई साहब, 7 चरणों में चुनाव होने हैं, चुनाव आयोग ने डिक्लेयर किया है और पार्टियां अपना उम्मीदवार अधिकृत चुनने के लिए स्वतंत्र हैं। आज 6 नहीं, आज हमारी लिस्ट में 18 उम्मीदवारों के नाम घोषित हुए हैं। आपने देखा होगा पूजा जी, उसमें से 6 हरियाणा के हुए हैं। एक प्रक्रिया है, जैसे जैसे चरण आते जाएंगे, नामांकन की तिथि आती जाएगी, वैसे पार्टी जो उम्मीदवार है उनको सेलेक्ट करती रहेगी। अब दूसरी बात आ जाती है, हमारे जो 6 उम्मीदवार है, आप देखिए हमारे दीपेंद्र हुड्डा जी मौजूदा सांसद है, हमारे प्रदेश अध्यक्ष माननीय डॉक्टर अशोक तंवर जी 2009 में सिरसा से लड़े, 2014 में लड़े, वो 2019 में सिरसा से हैं। कुमारी शैलजा जी की सीट अंबाला है। हमारी श्रुति चौधरी जी 2009 में चुनाव लड़ी, 2014 में लड़ी, भिवानी से ही लड़ी। हमारे ललित नागर जी ने इनके जो धुरंधर है, केंद्रीय राज्य मंत्री की तिगांव सीट है, वहां से जीत का परचम लहराया था, युवा है तो युवा होने के नाते उनको टिकट दिया। हमारे माननीय कप्तान अजय सिंह यादव जी है, गुरुग्राम लोकसभा के तहत आने वाली रेवाड़ी विधानसभा से 6 बार विधायक रहे हैं, उनका उन्होंने प्रतिनिधित्व किया है। अब आ जाती है भारतीय जनता पार्टी की बात। अरे भाई साहब, आपके तो कैंडिडेट तो होते नहीं है, आपको तो इंपोर्ट करने हैं दूसरी पार्टियों से, तो टकटकी लगा के बैठे रहते हैं कि कब दूसरी पार्टी किसी उम्मीदवार का टिकट काटे और हम उसको दे दें। अगर जो आप ऐसे ही हैं तो आपने तो अपने उम्मीदवारों को अपनी पार्टी के
राजेश जी, कुछ सीटों पर आपके भी कैंडिडेट नहीं है, मैं रीजन आपसे भी जानना चाहूंगी।
नहीं, देखिए पूजा जी,
जी, कुरुक्षेत्र की बात अभी हमने
पूजा जी 2 सेकंड
छह सीटों
करी थी। जी
दे तो।
पे हमने उम्मीदवार घोषित कर दिए, 4 पे ऐसे ही कर देंगे। अब ये कह रहे थे पन्ना प्रमुख, अरे भाई साहब आपके पास पन्ना प्रमुख और संगठन होता तो आप अपने कार्यकर्ताओं को टिकट देते। गुरुग्राम से कारगिल के शहीद की जो पत्नी है डॉक्टर सुधा यादव जी, जो सांसद भी रह चुकी है, उनको टिकट देते। और आपके पन्ना प्रमुखों के पन्ने तो आज गुरुग्राम के जो सांसद है राव इंद्रजीत सिंह जी, एक छोटी सी बात, उन्होंने रेवाड़ी में फाड़ दिया, उन्होंने कह दिया कि हम जीते हैं तो भाजपा जीती हरियाणा में 2014 में, नहीं तो भाजपा जीत ही नहीं पाती।
चलिए, यहाँ पर
ये रामपुरा हाउस में राव इंद्रजीत सिंह ने कहा
हम आपकी पार्टी की बात कर रहे हैं राजेश जी। राजेश जी, यहाँ आपकी पार्टी की बात कर रहे हैं, आपकी पार्टी ने भी कुछ सीट पर नहीं घोषित किया, आप अपनी बात करिए ना आप।
नहीं, हमारी पार्टी ने 6 कैंडिडेट डिक्लेयर किए, 18 का आज हमारी 18 कैंडिडेट की लिस्ट आई है, इसमें से 6 हरियाणा के हैं। इसी प्रकार 16 तारीख को जब नामांकन की तारीख आएगी 4 और कर देंगे। आप इनसे पूछिए कि आपके कैप्टन अभिमन्यु जी रोहतक से उम्मीदवार आपने डिक्लेयर क्यों नहीं कर दिया उनको?
पूजा जी उत्तर दे दूं,
हिसार में आप किसका इंतजार कर रहे हैं? क्या ये इंतजार कर रहे हैं कि
पूजा जी उत्तर दे दूं,
चलिए एक सेकंड, और भी हमारे साथ मेहमान है प्रवीण अत्रे जी, आपके
दूसरी पार्टी से इंपोर्ट करके कैंडिडेट उतारेंगे?
एक सेकंड, एक लाइन का उत्तर दे दूं, एक लाइन का उत्तर दे दूं अगर आप इजाजत तो।
पास आना चाहूंगी। जी जवाहर जी बोलिए, जल्दी बोलिए प्लीज।
ये मेरे शब्द नहीं थे, मैंने खुद बताया, इसलिए मैंने प्रवीण जी को अपने उसमें लाया, क्योंकि प्रवीण जी उस डिबेट में थे। इनके प्रवक्ता सतबीर डागर जी चिल्ला चिल्ला कर कह रहे थे कि हमारे 10 के 10 आएंगे। मैंने तो उनको कोट
अरे भाई साहब,
चलिए
किया, मैंने आपको कोई नसीहत नहीं दी।
इंपोर्टेड कैंडिडेट के बारे में बताइए ना, इंपोर्ट क्यों करने पड़ रहे हैं कैंडिडेट आपको?
अरे आप अभी बीच में आ गए, मैं आपके बीच में आया था क्या? मैं आपके बीच में आया था क्या?
पार्षदी के चुनाव तक तो आपसे लड़े नहीं जाते, उसके
चलिए एक
अरे मैं आपके बीच में बोला था क्या?
लिए भी दूसरी पार्टियों से बुला के।
सेकेंड, प्रवीण अत्रे जी हमारे साथ है।
मैं आपके बीच में बोल रहा था क्या?
प्रवीण जी, आपका पॉइंट ऑफ व्यू जानना चाहूंगी।
लालच दे के कैंडिडेट को।
आपके कैंडिडेट्स भी जो अभी तक घोषित नहीं किए गए हैं, कहा जा रहा है पार्टी जब से स्प्लिट हुई है आपके पास भी कैंडिडेट नहीं बचे हैं, क्या कहना है आपका इस पर?
देखिए पूजा, इस तरह की बातें विरोधी अपने विरोधी राजनीतिक दल के बारे में करते हैं, इससे कतई कोई फर्क नहीं पड़ता। इंडियन नेशनल लोकदल ने पहले दिन ये बड़ा स्पष्ट तौर पे कहा था, अभय सिंह चौटाला जी ने बाकायदा चंडीगढ़ प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा था कि हम 15 तारीख को अपने उम्मीदवार घोषित कर देंगे, क्योंकि चुनाव आयोग के नोटिफिकेशन के हिसाब से हमारे पास 16 तारीख तक का दिन है। सवाल तब खड़े होते हैं जब कोई राजनीतिक दल चुनाव घोषणा से पहले ही ये दावा कर दे कि साहब जिस दिन चुनाव घोषित हुए 4 कैंडिडेट की लिस्ट तो हम उसी दिन दे देंगे, आज तक एक भी कैंडिडेट डिक्लेयर नहीं हुआ, वहां सवाल जरूर खड़े होते हैं। हमने तो स्पष्ट तौर पे पहले दिन बोल रखा है कि 15 तारीख को हम अपने कैंडिडेट डिक्लेयर कर देंगे और 15 तारीख को आप देखेंगे हम अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस करके अपनी लिस्ट जारी कर देंगे। यहाँ पे देखिए, कोई पार्टी अपना कैंडिडेट कब घोषित कर रही है कब नहीं घोषित कर रही है, ये बहुत बड़ा सवाल नहीं है, क्योंकि कायदे से नियमानुसार हर किसी के पास 16 तारीख तक का वक्त है, क्योंकि 16 तारीख को नॉमिनेशन शुरू होने हैं, उससे पहले पहले अपने कैंडिडेट घोषित किए जा सकते हैं।
जी
सवाल तब खड़े होते हैं जब दावों के उलट काम हो, दावे कुछ और हो और आपका एक्शन कुछ और हो, तब सवाल जरूर खड़े होते हैं। जी पूजा।
जी, यहाँ पर मैं आपके साथ आप पास आना चाहूंगी प्रदीप जी की यहाँ पर बात हो रही है कैंडिडेट्स की, ये भी कहा जा रहा है कि जेजेपी के पास भी कैंडिडेट नहीं है, उन्होंने आम आदमी पार्टी के साथ गठबंधन किया है, सहारा लिया है। और यहाँ पर अगर हम बात करते हैं सीएम मनोहर लाल की, तो उन्होंने ये भी कोट किया कि जीरो के साथ मिलकर जीरो जो है जीरो ही होगा और कुछ नहीं होने वाला। इस तरीके से बीजेपी की तरफ से कमेंट आया, क्या कहेंगे आप?
पूजा जी, पहले तो मैं ये पूछना चाहूँगा ये कमेंट किस पार्टी ने किया है, और जो पार्टी ये कमेंट करती मैं उनको भी बताना चाहूँगा कि कई दर्जन पार्टियों के साथ उन पार्टियों के गठबंधन में है, भारतीय जनता पार्टी हो या कांग्रेस पार्टी हो। और मैं बात करूं कैंडिडेटों की तो सैकड़ों की संख्या में हमारे आवेदन आए हैं और हम दावे के साथ कहते हैं कि दसों की दसों सीटों पर आम आदमी पार्टी और जननायक जनता पार्टी अपने उम्मीदवार उतारेगी। और मैं तो पूछना चाहता हूं भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस के साथियों से कि क्या सिर्फ पैराशूट से लाए हुए कैंडिडेट या परिवारवाद की राजनीति ही आगे बढ़ाई जाएगी? मैं तो कांग्रेस की आज लिस्ट जारी, sir please let me complete.
दुष्यंत चौटाला जी,
आप बोल रहे थे, मैं सुन रहा था।
नहीं, परिवारवाद के ऊपर छोटा सा हुआ।
एक अच्छा श्रोता भी एक अच्छा वक्ता होता।
दुष्यंत चौटाला जी के बारे में बता दीजिए ना आप,
आप सुनिए, प्लीज let me complete. आप सभ्य तरीके से सुनिए, एक बार संयम संयम रखिए, आपको मौका मिलेगा।
सभ्य तरीके से ही पूछ रहे हैं भाई साहब, संयम से। दुष्यंत चौटाला जी और
आप बोल रहे थे, सब
राजेश जी एक मिनट सुन
दिग्विजय जी के बारे में बता
सुन रहे थे।
लीजिए, राजेश
दीजिए, नैना Chautala जी के बारे में बता दीजिए।
Please please don't disturb, please please.
जी एक मिनट सुन लीजिए आप। जी
राजेश जी सुनिए, हम उम्मीद कर रहे थे कि शायद नए चेहरे भी आएंगे, युवा साथियों को भी मौका दिया जाएगा, परंतु एक एक सीट पर जाकर देखूं तो वही पुराने ढर्रे की राजनीति पर कांग्रेस नजर आ रही है। और मैं तो दावे के साथ कहता हूं, जिस तरह से पतन होता जा रहा कांग्रेस का, ये टिकटों को देखकर तो मुझे यही लग रहा है कि शायद ये हरियाणा प्रदेश में खाता भी न खोल पाए।
क्योंकि अगर आप कहते हैं कि जो कार्यकर्ता बूथ स्तर पर मेहनत करते हैं, कहीं भी इन टिकटों में मुझे वो लोग नजर नहीं आ रहे जो साधारण किसान परिवार से, कमेरे वर्ग से या आम घरों से निकलकर जो भविष्य की राजनीति में नए आयाम स्थापित कर सके। और मैं ये जो आपने बताया कि टिकटें क्यों नहीं बांटी गई, तो अन्य साथियों ने भी बताया क्योंकि जो 16 तारीख तक का समय है और दुष्यंत चौटाला जी पहले ही कह चुके हैं कि 16 तारीख से पहले हम अपने सभी की सभी टिकटें अनाउंस कर देंगे। और दावे के साथ कहता हूं, जहां महिलाओं की भागीदारी होगी वहां युवाओं की भी अहम हिस्सेदारी होगी।
पूजा, मैं कुछ कहना चाहूंगा।
और जब हमारी टिकटें अनाउंस होंगी तो आपको भी इस बात का पता लग जाएगा कि सबसे अच्छी टिकटें और सबसे जिताऊ कैंडिडेट जननायक जनता पार्टी और आम आदमी पार्टी के गठबंधन के होंगे।
जी जी, जवाहर जी बताइए क्या कहना चाह रहे हैं आप?
देखिए, एक चीज कहना चाहूंगा, एक छोटी सी एक लाइन में एक बात कहना चाहूंगा,
देखिए, जो मेरे जेजेपी के मित्र कह रहे थे कि युवा और महिला, तो निश्चित रूप से वहां युवा का मतलब दुष्यंत चौटाला और दिग्विजय चौटाला है और महिला का मतलब नैना चौटाला है। इसके अलावा उस परिवार में महिला युवा कुछ दिखते नहीं है। तो ये तो इस पार्टी की और अभी तक की परंपरा है, क्योंकि इन्होंने कहा था युवा लेके आए तो युवा में भी जींद में जो लेके आए थे वो एक ही परिवार के। और मेरे मित्र ने वंशवाद की बात की, मुझे अच्छा लगा, क्योंकि इनके यहाँ वंशवाद है ही नहीं। देवीलाल जी है, देवीलाल जी के बाद चौटाला साहब आ गए, चौटाला जी के बाद अजय जी आ गए, अजय जी के बाद दुष्यंत आ गया, फिर दुष्यंत जी की माता जी आ गई और फिर दुष्यंत जी का छोटा भाई आ गया। परंतु यहाँ वंशवाद नहीं है, इसके लिए मैं
चलिए ठीक,
जवाहर
इनको बधाई देता हूँ
एक सेकंड,
यादव जी, मैं एक लाइन में जवाब देना चाहूंगा।
कि इस पार्टी में, अरे देखिए मैं बीच में नहीं आता, मैं अपनी बात कह लूं।
जवाहर यादव जी, केंद्र में आपकी सरकार थी, केंद्र में आपकी
अरे भाई मैं अपनी बात कह लेता हूँ, मैं आपके बीच में
अरे
सरकार थी, आपकी
नहीं,
एक एक करके बोलिए प्लीज।
सरकार ने, भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने ही माना है कि दुष्यंत चौटाला सर्वश्रेष्ठ सांसद हैं।
मैं आपके बीच में नहीं था ना, मैं आपके बीच में नहीं था। अरे भाई मेरे बात जवाब दे देना, मेरे बात जवाब दे देना, अरे मेरे बात जवाब दे लेना, अरे
दुष्यंत चौटाला जी सिर्फ चौधरी ओम प्रकाश चौटाला जी के परिवार से, चौधरी देवीलाल जी
प्रदीप जी एक मिनट, प्रदीप जी एक
मेरे बात जवाब दे लेना,
के परिवार से हैं,
मिनट, प्रदीप जी एक मिनट।
मेरे
सिर्फ इस बात।
तो प्रवीण अत्रे जी बताइए।
डिस्टर्ब ना करें क्योंकि हम लोग बात फोन से जुड़े हुए हैं, तो इसलिए हमारे लिए थोड़ा मुश्किल हो जाती है। अभी जेजेपी के प्रवक्ता ये बात कह रहे थे कि दुष्यंत चौटाला ने तो कहा था कि हम अपने उम्मीदवार घोषित कर देंगे।
जी।
दुष्यंत चौटाला ही पहले व्यक्ति थे जिन्होंने चुनाव की घोषणा से पहले ये बात कही थी कि जिस दिन चुनाव घोषित हो गए 4 उम्मीदवारों के नाम तो उसी दिन घोषित कर देंगे, आज तक हुए नहीं। दूसरा, अभी गठबंधन का जिक्र भी कर रहे थे प्रवक्ता महोदय। हैरानी ये है आम आदमी पार्टी और जजपा के गठबंधन की जब बात करते हैं तो मुझे कहना पड़ता है हाथी के दांत खाने के और दिखाने के और। जो गठबंधन ऐसे दो राजनीतिक दलों में हो, एक राजनीतिक दल आम आदमी पार्टी जो लगातार ये बात कहता रहा कि हरियाणा को एसवाई का पानी नहीं देना, दूसरा गठबंधन राजनीतिक दल वो है जो सार्वजनिक मंच से लगातार चौधरी छोटू राम को गद्दार बताता है। और सबसे बड़ी हैरानी कब होती है, देखिए मकसद क्या है गठबंधन का, एकमात्र मकसद कि किसी तरह से चौधरी ओम प्रकाश चौटाला को पैरोल पे बाहर ना आने दिया जाए, ये एकमात्र उद्देश्य है इस गठबंधन का।
चलिए।
बेमेल गठबंधन, राजनीतिक विचारधारा की बात
पूजा जी,
मैं इस बात का
करते हैं,
अरे भाई
जवाब पूजा जी जवाब देना चाहूंगा, क्योंकि
आम आदमी पार्टी की राजनीतिक विचारधारा के बारे में आपको पता है कि जिस व्यक्ति की
पूजा जी, पूजा जी
एक मिनट,
वजह से अरविंद
डायरेक्ट मेरे
पहले जेजेपी से ही जवाब ले लेते
केजरीवाल का राजनीतिक
जेजेपी
हैं, जवाब जेजेपी से ले लेते हैं जी।
अस्तित्व बना, अन्ना हजारे उनका धोखा किया
प्रवीण जी एक
परवीन
और इन मित्रों का
मिनट जी,
अत्रे जी,
जिनकी वजह से राजनीतिक अस्तित्व था, चौधरी ओम प्रकाश चौटाला, इन्होंने उनके साथ धोखा किया। यहाँ पे इनकी राजनीतिक सोच जरूर मेल खाती है, लेकिन एक बात जरा
चलिए जेजेपी से जवाब भी ले लेते हैं
परवीन अत्रे जी, अब आप संयम के साथ सुनिए।
समझ ले कि पहले जानकारी कर लिया करें कि दुष्यंत ने घोषणा क्या की थी और एक्शन क्या ली, फिर बात करें यहाँ पे।
आप अपनी बात कह चुके हो तो कृपया सुनेंगे ध्यान से। पहली चीज तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि इस गठबंधन ने जींद में आपको 3400 वोटों पर पहुंचा दिया था।
जी, कहिए।
शायद आप भूल गए हैं, ज्यादा लंबा समय नहीं हुआ है।
मेरा सवाल केवल इतना है कि दुष्यंत
आपकी
पूजा जी ये टाइम खराब कर रहे हैं,
ने ये बोला था कि
दुकान बंद हो गई थी।
ये बीजेपी
चुनाव की
दूसरी चीज
की ए बी और सी टीम, आप हमें भी मौका दीजिए।
घोषणा होते ही विश्वास के नाम जाहिर करने के आखिर
sir please don't disturb,
ये
कहाँ है वो?
please आप बीच में
BJP की ए बी और सी टीम कोई मौका मत
विश्वास
ना बोलें राजेश जी।
दीजिए सारा,
तो आपको
और दूसरी
ये समय खराब कर रहे हैं। जींद
बेमेल गठबंधन की
चीज
चुनाव पे ले जा रहे हैं,
जरूरत ना पड़ी।
परवीन अत्रे जी, दूसरी चीज 3400 वोट की हैसियत आपकी पार्टी की रह गई
लोकसभा के चुनाव है।
मैं तो एक बात जानना चाहता हूँ कि वो दावा कहाँ गया आपका, आपका वो दावा कहाँ गया?
है। आपकी टिकट लेने वाला कोई व्यक्ति नहीं है, किसको देंगे? आपकी टिकट डिक्लेयर होने से पहले मैं व्यक्ति बता सकता हूं, आप एक लोकसभा बताइए, मैं वहां व्यक्ति बता सकता हूं।
और चौधरी छोटू राम को आप गद्दार बताते हैं और गठबंधन करते हैं ऐसी राजनीतिक पार्टी के साथ जो हरियाणा के अधिकारों पे डाका डालती है।
आप उससे बाहर, उस परिवार से बाहर टिकट नहीं दे पाएंगे। आपकी टिकट लेने वाला ही नहीं है। आप किस लिस्ट की बात कर
चलिए
वो धोखा करते
रहे हैं?
चलिए, आपका भी हमने पॉइंट ऑफ
हैं अन्ना हजारे के
3400
व्यू सुना।
साथ, आपने धोखा किया चौटाला साहब के
वोटों की पार्टी की कौन टिकट लेना
राजेश
साथ, ये तो
चाहेगा?
जी आप अपनी बात कहिए।
आपकी सोच है।
पूजा जी अभी दो बातें कह रहे थे, एक तो वंशवाद की बात कह रहे थे, तो इन भाई को थोड़ा सोचना चाहिए कि ये खुद वंशवाद की पार्टी है, क्षेत्रीय पार्टी, और ये दूसरों के ऊपर, खैर इनका और भाजपा का तो चाल चरित्र चेहरा ही ऐसा है। वंशवाद पूजा जी, जो आदमी 2 बार 3 बार सांसद चुन के आ जाता है, जनता की अदालत में जाना पड़ता है, चाहे वो किसी नेता का बेटा हो चाहे साधारण बेटा हो, और वो जनता जिसको जिता के भेज देती है वो बन जाता है, जनता जिसको पसंद नहीं करती उसको हरा देती है। जहां तक युवा की बात है, हमारे प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर अशोक तंवर जी तो 43 साल के युवा है, वो तो किसी राजनीतिक परिवार से नहीं आ रहे। ललित नागर जी बिल्कुल युवा नेता है, हमारे विधायक हैं, उनको टिकट मिल गया। श्रुति चौधरी जी युवा है। अब आ जाती है बात कि ये जो जिस तरीके से भारतीय जनता पार्टी, उसकी ए टीम और बी टीम और सी टीम, ये जिस तरीके से असली मुद्दों से जनता का ध्यान भटकाने का कुचक्कर रच रहे हैं, ये भी अपने को श्रेय बीजेपी का विरोधी साबित कर रहे हैं। तो ये बताएं कि लोकसभा में विश्वास मत के दौरान इन्होंने नरेंद्र मोदी जी के समर्थन में क्यों वोट दिया था? तो ये लोग सिर्फ और सिर्फ भाजपा को सत्ता में बनाए रखने का की काम कर रहे हैं। और रही बात इनके गठबंधन की, गठबंधन कोई भी किसी पार्टी से कर सकता है। वो बात अलग है कि जींद उपचुनाव के बाद केजरीवाल जी ने और दुष्यंत चौटाला जी ने कह दिया था कि भाई ये दोनों पार्टी एक दूसरे को खत्म बता दिया था और गठबंधन तोड़ भी दिया था और दोबारा कर लिया।
चलिए जवाहर जी, जवाहर जी, जवाहर जी,
अब आ जाती है हरियाणा के मुद्दों की बात। पूजा जी आज हरियाणा में इशू क्या है, करनाल में।
राजेश जी,
अरे भाई सुनिए, आप
जवाहर जी आपके पास
एक भी स्टेटमेंट दुष्यंत चौटाला जी की बता दीजिए एक दूसरे को खत्म किया हो।
सुनिए, अब सुनिए, अभी आप संस्कार, अरे भाई साहब मैं 50 स्टेटमेंट बता दूंगा क्या जी।
आजादी के तुरंत बाद रणबीर सिंह हुड्डा रोहतक से थे, फिर भूपेंद्र हुड्डा, फिर दीपेंद्र हुड्डा।
अरे भाई सुनिए सुनिए, अरे भाई सुनिए सुनिए सुनिए, चौधरी देवीलाल, चौधरी ओम प्रकाश चौटाला, चौधरी अजय सिंह चौटाला, नैना चौटाला, दुष्यंत चौटाला, दिग्विजय चौटाला, इसके अलावा कोई नहीं है क्या मुख्यमंत्री?
क्या कोई और परिवार नहीं है? नहीं, मैं पूछ, एक सीट बता दीजिए आप, एक सीट बता दीजिए जिस पर कंटिन्यू चुनाव लड़ा गया हो। डॉक्टर अजय सिंह चौटाला जी ने भिवानी से चुनाव लड़ा
अरे भाई सुनिए,
ऐसा है जी,
था।
आप सुनिए, अभी आप सुनिए, आप
फिर हिसार से चुनाव लड़ा था, राजस्थान
एक एक करके बोले प्लीज,
मुद्दों से ध्यान मत भटाइए।
से चुनाव जीत कर आए थे।
एक एक करके,
आप बीजेपी, आप हरियाणा की जनता के साथ जो धोखा कर रहे हैं ना, लालच में जो बीजेपी को जिताने का षड्यंत्र रच रहे हैं, प्रदेश की जनता आपको माफ
आप मुझे, मैं तो आपसे एक बात पूछना चाहता हूं, आजादी के समय से लेकर अब तक क्या एक ही
एक मिनट,
नहीं करेगी।
घर में
आपका सूपड़ा
एक मिनट।
टिकट रहेगी क्या?
साफ होने वाला है। आप बीजेपी से 2-3 सीट की भीख
क्या बात कर रहे हैं?
जवाहर जी, जवाहर जी, जवाहर जी, जवाहर जी,
मांगते नजर आएंगे विधानसभा चुनाव में, देख
जी
आपके पास आना
आपसे
लेना।
चाहूंगी।
ज्यादा
आपके पास 10
जी पूछिए।
आपकी जमानत, जींद उपचुनाव के परिणाम देख लीजिए आप लोग।
सीटों पे, 10 सीटों पे आपके पास 10-10 हजार वोट लेने वाले कैंडिडेट नहीं है।
आपने जींद में भी अपने दिग्गज उतारे थे,
अगर आप ऐसे लड़ेंगे, ऐसे बोलेंगे, आपको सुनेगा कौन?
पूजा जी, ये देखिए, नहीं देखिए, ये
आप तो
जींद में भी आपने दिग्गज उतारे थे, आपकी दुकान बंद हो गई है।
अपनी बारी पे भी बोलते हैं, दूसरे की बारी पे भी। बीजेपी उसकी ए टीम और बी टीम और सी टीम, ये सारे समय ले रहे हैं। आज देश में और प्रदेश में मुद्दों के ऊपर बात आई है ना।
राजेश जी आप एक सेकंड, राजेश जी ठीक है, ठीक है,
जींद में क्या हुआ,
आपके नेताओं ने तो आरोप
राजेश जी एक मिनट,
वंशवाद क्या है?
लगाया था कि सीबीआई की एक रेड लगते ही भूपेंद्र सिंह हुड्डा
अरे भाई, वंशवाद और भ्रष्टाचार की बात आप करते हैं क्या? आप अच्छे
ने
राजेश जी एक मिनट।
लगते हैं वंशवाद और भ्रष्टाचार की बात करते हुए?
भारतीय जनता पार्टी को समर्थन दे दिया था।
जिनके मुखिया जेल में सजा काट रहे हैं भ्रष्टाचार के आरोप में, वो भ्रष्टाचार की बात कर रहे हैं। जिनका पूरा परिवार ऊपर से लेकर नीचे तक वंशवाद के कारण सत्ता में है, वो जो 2004 में 1999 से 2004 तक हरियाणा की शहरी संपदाओं को किसने बेचा था?
इस प्रदेश की एक एक इंच जमीन को बेचने वाले लोग आज भ्रष्टाचार की बात कर रहे हैं। आजादी से लेकर आज तक इस देश को कांग्रेस पार्टी ने जितना लूटा है उतना मुगल साम्राज्य ने भी नहीं लूटा गया।
प्रकाश सिंह बादल के लड़के को गुरुग्राम में रिजोर्ट की जमीन किसने दी थी?
अरे आप लोग सुनेंगे किसी की? एक सेकंड, एक सेकंड राजेश जी, राजेश जी,
डीएलएफ को गुरुग्राम में ईएसआई हॉस्पिटल की जमीन पे साइबर पार्क बनाने की मंजूरी किसने दी थी? आप लोग भ्रष्टाचार की बात करते हैं।
अरे राजेश जी हद हो गई, आप सुन ही नहीं रहे किसी की बात।
नहीं नहीं, हमें बोलने नहीं दिया जा रहा है, इनको आप रोकेंगे नहीं, कमाल कर दिया।
एक सेकंड रुकिए तो सही। आप तो आप सुनेंगे तब तो किसी की हम सुनेंगे, तब तो किसी का सवाल जवाब लेंगे।
मैडम, ये
एक
राजेश जी, हमारी
बीजेपी की
सेकंड रुकिए, नहीं
पार्टी की
ए बी और सी टीम को समय
नहीं
स्थापना
देंगे,
मैं आपको टाइम नहीं
हुए 4 महीने हुए
हमें भी मौका मिलना चाहिए।
दूंगी, अब मैं आपको टाइम नहीं दूंगी।
हैं।
जवाहर जी आपके पास आ रही हूं मैं, जवाहर जी आपसे जानना चाहूंगी, बीजेपी की ए और बी
हमारी पार्टी की स्थापना हुए 4 महीने हुए हैं, हम सत्ता में नहीं आए, 4 महीने हमारी पार्टी की
आएंगे भी
टीम कहा जा रहा है,
स्थापना हुए हैं।
नहीं कभी सत्ता में।
आपसे जवाब चाहूंगी।
आप तो बीजेपी के लिए काम करेंगे।
दुष्यंत चौटाला जी का 5 साल का कार्यकाल, एक करप्शन का आरोप लगाइए आप, एक करप्शन बता दीजिए।
ऐसे बात करूं ऐसे माहौल में
जवाहर जी, जी बोलिए।
आईएनएलडी के बारे में आईएनएलडी के प्रवक्ता बताएंगे, जननायक जनता पार्टी के बारे में बता रहा हूं आपको,
अब अभी देखो इनको चुप कराइए प्लीज एक बार।
प्रदीप जी एक मिनट आप शांत रहेंगे प्लीज, प्रदीप जी एक मिनट शांत रहेंगे आप, दूसरों का पॉइंट ऑफ व्यू भी सुन ले प्लीज।
आपके ही प्रत्याशियों ने।
जी जवाहर जी बोलिए प्लीज।
देखिए, मैं किसी के भी बीच में नहीं बोला हूँ, मेरा निवेदन आप सुन लेंगे। मेरे कांग्रेसी मित्र बड़े सैद्धांतिक बात करें तो मैं चाहता हूँ ये मुझसे डेवलपमेंट पे बात करें, मैं इनसे बात करने को तैयार हूँ।
बिल्कुल कर लीजिए, जब कर लीजिए, जहां कर लीजिए, डेवलपमेंट पे जहां बात कर लीजिए।
अरे एक मिनट, फिर आप बीच में आ गए, अरे फिर आप बीच में आ गए, फिर अरे फिर बीच में आ गए।
आप ये बताइए, पिछले 4.5 साल में आपने
अरे राजे पूजा जी, मैं डिबेट
राजेश
हरियाणा में किया क्या है?
नहीं कर सकता,
जी प्लीज चुप हो जाइए एक सेकंड के लिए,
हरियाणा को 3 बार जलाने के अलावा आपने
ऐसे व्यक्ति से मैं डिबेट
सुन लीजिए।
क्या किया है? कोई एक केंद्र की परियोजना आप हरियाणा में लेके आए हो तो बताइए।
नहीं कर सकता। अरे मैं नहीं करता राजे, मैं माफी चाहूंगा,
आपने कोई एक कॉलेज खोला हो हरियाणा में तो बताइए।
राजेश जी,
आप
कोई स्कूल खोला
राजेश जी
ऐसे लोगों को
हो तो बताइए।
एक
बैठाएंगे तो मैं
कोई
सभ्य
डिबेट नहीं कर सकता।
अस्पताल खोला हो तो बताइए।
इंसान की तरह बात करना सीखिए।
आप किस डेवलपमेंट की बात करते हैं?
राजेश जी, राजेश जी, राजेश जी, राजेश जी, आप सभ्य इंसान की तरह बात करना सीखिए, एक बार सुनिए।
भाजपा और आरएसएस नेताओं की डेवलपमेंट हुई है हरियाणा में बस।
आप अपनी अपनी बोले जा रहे हैं। अब मैं आपसे रिक्वेस्ट करती हूँ राजेश जी प्लीज बीच में ना बोले, आप एक बार बात सुने उनकी प्लीज।
देखिए अब
जी बोलिए।
मेरा जवाब मेरे बोलने के बाद दे देंगे, मैं उनका स्वागत करूंगा। मेरे मित्र कह रहे हैं कि भाई इनकी सरकार बहुत अच्छी थी और वास्तव में अच्छी थी। उन्होंने किया क्या? 26,000 एकड़ जमीन किसानों को सेक्शन 4 और 6 का नोटिस देकर किसानों से छीन ली गई।
बिल्कुल सफेद झूठ बोल रहे हैं आप। बताइए, एक इंच भी जमीन अगर जो हमारी हरियाणा सरकार ने, कांग्रेस की सरकार।
अब ये देखिए फिर बीच में आ गए हैं जी, ये फिर बीच में आ गए जी, ये क्या करें क्या?
बिना देर किए जवाहर जी मैं आपके पास आना चाहूंगी और आपका पॉइंट ऑफ व्यू सुनना चाहूंगी। यहाँ पर कहा जा रहा है कि बीजेपी की ABC teams जो हैं वो काम कर रही हैं।
तो 11-12 के नहीं है।
देखिए, इस प्रश्न का कोई उत्तर नहीं है, परंतु जो वास्तविक है जिस पर मैं कहना चाह रहा था, 26,000 एकड़ सेक्शन 4 और 6 के नोटिस देकर, चाहे वो मानेसर की जगह हो, चाहे वो इधर गाडोली वगैरह गांव के आसपास जो SEZ के नाम पर ली गई जमीनें हो,
जी
आप 1600 एकड़ HSIDC की जमीन ग्लोबल सिटी के नाम पे किसको देने का षड्यंत्र रच रहे हैं?
चाहे रिलायंस को दी गई जमीनें हो। अरे यार ये देखिए ना, फिर बीच में आगे, ये फिर आगे देखिए, ये वाहियात।
आप झूठ बोल रहे हैं। आप झूठ, आप जनता को बरकरार रहे हैं क्या?
मैं पूजा जी नमस्ते, मैं ऐसे व्यक्ति से डिबेट नहीं कर सकता, मैं डिबेट नहीं कर सकता इतने बेकार आदमी से, मैं नहीं कर सकता, सॉरी।
आप एक इंच जमीन बताइए जो हरियाणा सरकार ने दी है, जो हमारी सरकार ने। डिबेट करोगे कैसे? जवाब नहीं है। झूठ सुनने के लिए थोड़ी बैठी है हरियाणा की जनता यहाँ।
ऐसे इनको जिनको लोकतंत्र में बात करने की तहजीब नहीं है, जिनको ये नहीं पता डिबेट कैसे की जाती है, ऐसे व्यक्ति से मैं नहीं कर सकता।
लोकतंत्र ये होता है झूठे आरोप लगाएंगे। आप एक इंच जमीन का नाम बताइए जो हरियाणा सरकार ने अधिकृत करके बिल्डरों को दी है।
अरे इसलिए, अरे मैं कह रहा हूँ जी, इतने देखिए पूजा जी, मैं अमर्यादित शब्दों का इस्तेमाल नहीं करता, मैं इतना कहूंगा, मैं इस डिबेट से माफी चाहूंगा। आप इस व्यक्ति के साथ डिबेट करिए, अपनी डिबेट जारी रखिए, मैं ऐसे व्यक्ति से डिबेट नहीं कर सकता। धन्यवाद।
अब बताइए राजेश जी।
देखिए मैडम, ये बिल्कुल सफेद झूठ है।
अरे आप ये देखिए ना हमारे प्रोग्राम के साथ क्या हो रहा है। हम आप सवाल किए जाएंगे, जवाब देने वाला सामने कोई तो छोड़।
नहीं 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 नहीं, वो झूठ बोलते जाएंगे और हम सुनते जाएंगे।
आप क्या सर्टिफिकेट दे रहे हैं किसी को सर झूठ का?
आप एक नहीं मैं बता रहा हूं, आप मैं ऑन रिकॉर्ड बता रहा हूं आपको, हरियाणा की हमारी कांग्रेस की सरकार ने एक सिंगल इंच जमीन किसी बिल्डर को
नहीं, आप सर झूठ का सर्टिफिकेट दे रहे हैं? आप सुनिए तो सही किसी की बात।
पूजा जी, मैं इस बात का प्रमाण के साथ राजेश जी को जवाब देता हूं।
अधिकृत करके नहीं दी है।
महर्षि दयानंद विश्वविद्यालय की जमीन, एक शिक्षण संस्थान की जमीन सन ओमेक्स सिटी को रास्ता देने के लिए फ्री ऑफ कॉस्ट दी है। अगर आपके पास कोई दस्तावेज नहीं हो तो मैं उपलब्ध कराता हूं।
प्रवीण अत्रे जी, प्रवीण अत्रे जी, जी
अगर आप ये कहते नहीं दी हो तो मैं आपको डॉक्यूमेंट्स दूंगा RTI से।
देखिए पूजा, दो चीजें
जी,
महर्षि दयानंद
हैं कि जो कांग्रेस के
एक
विश्वविद्यालय की जमीन
प्रवक्ता लगातार
सेकेंड।
कांग्रेस पार्टी ने ओमेक्स सिटी को दी।
यहाँ पे बैठ के चिल्ला रहे हैं, पहले तो डिबेट का कायदा ये है कि आपका वक्त आएगा आप बोलिएगा। अब मैं इनको बताता हूँ इन्होंने कहाँ कहाँ क्या क्या किया। हमने जो चार्जशीट भूपेंद्र सिंह हुड्डा के 10 साल के कार्यकाल की महामहिम को दी थी, अगर यादव साहब एक बार पढ़ लेंगे तो इनको समझ में आएगा कि क्या खेल खेला गया। किसानों को सेक्शन 4-6 के नोटिस दे दिए गए, किसानों के पास बिल्डरों को भेजा गया। डर में किसान ने अपनी जमीन बिल्डर को दी क्योंकि सेक्शन 4 और 6 उनको नोटिस हो चुका था। और जब बिल्डर ने जमीन किसान से ले ली तो बिल्डर को वो जमीन रिलीज कर दी गई। ये खेल खेला गया। एक दूसरा, पंचकुला के इंडस्ट्रियल प्लॉट का मामला शायद यादव साहब को पता नहीं है। पंचकुला में किस तरह से 14 इंडस्ट्रियल प्लॉट की बंदरबाट हुई और वो 14 के 14 लोग कौन है, यादव साहब लिस्ट देख लेंगे तो समझ आ जाएगा।
मैं बताता हूं मैडम, मुझे मौका दीजिए जवाब देने का।
भूपेंद्र सिंह हुड्डा के आसपास के लोग हैं, खुद भूपेंद्र सिंह हुड्डा के परिवार के लोग हैं, उनके सीएम ऑफिस में जो लोग थे वो लोग हैं। इसके अलावा एजेएल का मामला क्या है, लगातार प्रदेश के संसाधनों की लूट, जिसमें एलआर ने भी फाइल पे नेगेटिव रिपोर्ट की हुई है। एलआर तक ने ये लिखा हुआ है कि कोई ऐसी पॉलिसी नहीं है, आप इसको रिटेन नहीं कर सकते, आप इसको नहीं। उसके बावजूद भूपेंद्र सिंह हुड्डा साहब जो है वो प्लॉट दे देते हैं एजेएल को।
खुद अशोक तंवर साहब एक चैनल के इंटरव्यू में कहते हैं कि अगर भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने 10 साल में कोई काम किया होता तो कांग्रेस के ये हालात ना होते। क्या इनको तंवर साहब पे भी भरोसा नहीं है? और मैं इनसे ये पूछता हूं, पिछले लगभग 4.5 साल के अंदर प्रदेश के अंदर कांग्रेस ने ऐसा किया क्या? प्रदेश की जनता की आवाज कोई एक जगह बता दे यादव साहब जहां कांग्रेस ने उठाई हो। एसी कमरे में बैठ के केवल बयानबाजी करके एक अपने कर्तव्य की इतिश्री है कांग्रेस के नेताओं ने की है।
पूजा जी देखिए
जिस वक्त बिजली के दाम बढ़े थे उस वक्त हम लोग थे सड़कों पे बैठ के, हम धरने प्रदर्शन कर रहे थे, हुड्डा साहब सड़कों में बैठ
भाई साहब, मैं जवाब दे देता हूं आपको एक एक बात का। पूजा जी अब मुझे मौका दीजिए, इन्होंने इतने अनर्गल आरोप लगाए हैं।
अरे एक मिनट, उनकी बात तो खत्म होने दीजिए।
के नहीं कर रहे थे।
जी प्रवीण जी प्लीज अपनी बात जल्दी से खत्म करें।
इस तरह से देखिए, केवल कांग्रेस के नेता आपसी सिर्फ फुटबॉल में व्यस्त रहे हैं, एक दूसरे के ऊपर डंडे चलाने में व्यस्त रहे हैं। इससे ज्यादा कांग्रेस के नेताओं ने ना जनता के लिए ना प्रदेश के हितों के लिए, बताइए कौन सी लड़ाई लड़ी है पिछले 4.5 साल में? एक का नाम बता दें।
देखिए पूजा जी, सबसे पहले तो जो ये प्लॉट की और ज़मीन की बात कर रहे थे, मैं बता दूं जहां ये जिस तरीके के घोटाले के आरोप लगाए जा रहे हैं, मैं उसी बादशाहपुर गांव का मूल निवासी हूं, मेरा जन्म वहीं हुआ है, वहीं वो नए सेक्टर है। हरियाणा की कांग्रेस सरकार ने एक इंच भी जमीन किसी बिल्डर को अधिकृत करके नहीं दी।
सुप्रीम कोर्ट का जो टिप्पणी है वो सुप्रीम कोर्ट की टिप्पणी पढ़ लेना उस पर।
अरे भाई साहब सुनिए, अब आप सुनिए, अब अपनी बारी में। दूसरा, जो एजीएल का प्लॉट है, ये कह रहे हैं कि उसको एजीएल को रीअलॉट कर दिया। हरियाणा की भाजपा सरकार ने पूजा जी भाजपा कार्यालय की जमीन को जो 40 सेक्टर में उनको अलॉट हुई थी, उसकी जगह उनको सिग्नेचर टावर के बगल में उसी पॉलिसी के तहत भाजपा कार्यालय के लिए 1 एकड़ जमीन अलॉट कर दी। उसके अलावा उसी गुरुग्राम के सेक्टर 31 में एक नर्सिंग होम की साइट थी, जो मूल अलॉटी को दोबारा से उन्होंने उसी पॉलिसी के तहत हरियाणा सरकार ने अलॉट कर दी।
मतलब आपने लूट मचाई, उन्होंने भी मचा दी।
यानी कि कांग्रेस उस पॉलिसी के तहत प्लॉट अलॉट करती है तो भ्रष्टाचार, और अगर जो बीजेपी करे तो वो सदाचार।
अरे यादव साहब, एलआर ने टिप्पणी की हुई है, लीगल डिपार्टमेंट ने टिप्पणी की हुई है, फाइल तो पढ़ लो एजीएल की, फाइल पढ़ के बहस कीजिए।
इसके बाद अब ये जो भाई साहब सुनिए अत्रे जी, सुनिए सुनिए, ये आपने उद्योग विहार, गुरुग्राम के उद्योग विहार में ऑर्बिट रिजोर्ट को 1999 से 2004 के बीच में चौटाला साहब ने बादल साहब को जमीन किस पॉलिसी के तहत अलॉट करी?
एलआर ने स्पष्ट कहा हुआ है कोई ऐसा नियम नहीं है, नियम तोड़ा गया सीधा सीधा। आपकी 10 साल सरकार रही, क्यों कार्रवाई नहीं की आपने?
नाथूपुर गांव में डीएलएफ फेज 3 में ईएसआई हॉस्पिटल के लिए जमीन एक्वायर करी थी, उस जमीन को चौटाला साहब ने डीएलएफ को साइबर पार्क बनाने के लिए क्यों दे दिया?
10 साल सोते रहे आप सरकार में। अगर हमने कोई नियम तोड़ा था उस जमीन को देने में तो आपने कार्रवाई क्यों नहीं की? 10 साल क्या करते रहे आप सत्ता में बैठ? क्या आप 10 साल सो रहे थे बैठ के?
आप इस चीज का जवाब दीजिए।
आज आपका बैठ के बता रहे हो।
तीसरा, गुरुग्राम की शहरी संपदाओं को आपने जो सर्कल रेट था उससे भी कम अपने चहेतों के नाम अलॉट किया।
अरे मैं कह रहा हूँ 10 साल सो रहे थे क्या सत्ता में थे जब?
आप हमारे ऊपर आरोप लगा रहे हैं, सिर्फ फुटओवल की बात है।
तो कार्रवाई नहीं की आपने तब?
भाई साहब आपकी सिर्फ फुटओवल तो अभी तक चल रही है पिछले 6 महीने से, आप हमारे ऊपर क्या आरोप लगाते हैं?
10 साल क्यों सो रहे थे आप बैठे? अरे वो
भ्रष्टाचार के आरोप में जो जेल में बंद है वो हमें सिखा रहे हैं भ्रष्टाचार की बात।
प्रदीप देशवाल जी, प्रदीप देशवाल जी, प्रदीप देशवाल जी, जी
राजेश जी, संयम के साथ मैं दोबारा अपने आपकी बात को दोबारा से काटना चाहूंगा। मैंने दावे के साथ कहा था ओमैक्स सिटी रोहतक को महर्षि दयानंद विश्वविद्यालय शिक्षण संस्थान की जमीन में फ्लाईओवर उतार कर जमीन से रास्ता दिया गया था। दावे के साथ कह रहा हूं, आरटीआई के डॉक्यूमेंट्स मेरे पास हैं, जब भी डिबेट में दोबारा आओगे आपको डॉक्यूमेंट्स उपलब्ध कराऊंगा मैं। दूसरी चीज, डिस्टेंस एजुकेशन का 346 करोड़ रुपए का पूरे हरियाणा प्रदेश का घोटाला आपकी सरकार, विधानसभा में डॉक्टर अजय सिंह चौटाला जी ने मुद्दा उठाया था और 2 साल के लिए हरियाणा प्रदेश में डिस्टेंस एजुकेशन ही बंद हो गई थी। तमाम यूनिवर्सिटीज व कॉलेजेज में 6800 डिस्टेंस एजुकेशन के कॉलेज खोले गए थे। 6800 हरियाणा प्रदेश में गाँव हैं, 6800 कॉलेज, एक पेन से 2200 कॉलेजों को मान्यता दी गई थी डिस्टेंस एजुकेशन की आपकी कांग्रेस पार्टी की सरकार में। और मैं अगर गिनवाने लगूंगा तो समय कम रह जाएगा। आकंठ डूबे हुए हो भ्रष्टाचार में, और यही एकमात्र कारण है कि देश की सबसे पुरानी राजनीतिक पार्टी आज जमानत जब्त होने की स्थिति में खड़ी है।
जो भ्रष्टाचारी है वो जेल में है, जो भ्रष्टाचारी है वो जेल में सजा काट रहे हैं आज।
श्री सर, आप बोल रहे थे, आप अपनी आदत सुधारिए, आप संयम के साथ सुनिए। आप मेरी
अरे भाई साहब, आप झूठ बोलते रहेंगे और आदत सुधारने की बात कर रहे हैं।
चलिए वक्त
बात पूरी होने के बाद आप अपनी
आप
जी
बात रखिएगा।
बिना पॉलिसी
प्रदीप जी
पूजा,
यूनिवर्सिटी की जमीन कोई किसी को दे सकता है क्या? आप कैसी बात
जल्दी से अपनी बात
आप दावे के
कर रहे हैं?
खत्म कीजिए
आप दावे के साथ यूनिवर्सिटी की जमीन कोई किसी को दे सकता है क्या?
साथ कहिए, दोबारा किसी डिबेट में हिस्सा नहीं लेंगे अगर मैं आपको डॉक्यूमेंट्स उपलब्ध कराऊंगा तो। रोहतक जाकर देखिए, आप यहां चैनल पर बैठकर बार बार झूठ बोलने से काम नहीं चलेगा।
जी। चलिए वक्त हमारे पास इतना ही था जी, वक्त हमारे पास इतना ही था। आप तमाम मेहमानों का बहुत बहुत धन्यवाद हमारे साथ जुड़ने के लिए, इस डिबेट में शामिल होने के लिए।
आप फील्ड में जाकर देखिए आपके भ्रष्टाचार के कितने काले कारनामे इस हरियाणा प्रदेश की जनता ने भुगते हैं।
और फिलहाल दंगल 2019 में इतना ही। नमस्कार।